Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बथुए का रायता और आलू बथुए के पराठे। ये खाने में बहुत crispy लगते हैं और बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं और इन दिनों sardiyo में bathua waise bhi bahut zyada faydemand hota hai. तो चलिए बिना देर करे शुरू करते हैं। तो friends इसके लिए मैंने पाँच मीडियम साइज़ के बॉयल्ड आलू लिए हैं। आपके यदि बड़े आलू हैं तो आप चार भी ले सकते हैं, तो बहुत रहेंगे। ये मैंने लिया है आधी किलो bathua। इसे मैंने पानी से लगभग तीन या चार पानी से अच्छी तरह वॉश कर लिया है, बहुत अच्छी तरह। और उसके बाद मैं अब इसे उबलने रखूँगी। ये मैं सारा कुकर में भर देती हूँ। Friends वैसे तो इसमें पानी बहुत है, लेकिन फिर भी मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ और इसमें एक सीटी लगा रही हूँ। इतने मैं इन आलूओं को ग्रेटर से ग्रेट कर लेती हूँ। मैंने छील लेती हूँ और छीलने के बाद इन्हें कद्दूकस से कस लूँगी। आलू मैंने छील लिए हैं, अब मैंने घिस लेती हूँ। Friend इसकी सीटी निकल चुकी है और ये bathua गल चुका है। अब मैं इसको निचोड़ लेती हूँ। आप इसको थोड़ा सा ऐसे लीजिए और एकदम टाइट निचोड़ लीजिए, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। मैं ऐसे सारा निचोड़ लेती हूँ। ये friends मैंने निचोड़ लिए हैं। अब आप इसको हाथ से इस तरह अच्छी तरह मैश कर लें, जिससे bathua आपस में मिक्स हो जाए और टूट जाए। हम इसको mixi में नहीं पीस सकते, नहीं तो एक बारीक पेस्ट बन जाएगा, उससे परांठे हमारे बढ़िया नहीं बनेंगे। Friends bathua मेरा रेडी है। अब मैं इसमें से थोड़ा सा bathua एक चम्मच लगभग अलग निकाल लेती हूँ रायते के लिए। अब मैं इसमें आलू मिक्स करूँगी। आलू आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आपको ज़्यादा bathua पसंद है तो आप bathua ज़्यादा रख लीजिए, यदि आपको आलू ज़्यादा पसंद है तो उसी हिसाब से मिला लीजिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। ये हमारी पिट्ठी तैयार है। अब हम लोग आटा गूंद लेते हैं। ये मैंने लिया है दो कप आटा, गेहूं का आटा। इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ दो चम्मच ही बहुत है, वो भी हमें सिर्फ हल्का सा crispy रखना है पराठा को, इसलिए आधा चम्मच नमक। आप चाहें तो इसमें बाहर की लेयर में भी अजवाइन मिला सकते हैं, लेकिन मुझे अजवाइन बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैं नहीं मिलाती हूँ। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटे को गूंद लेंगे। आप जैसे नॉर्मल रोज़ डेली में रोटी बनाते हैं या पराठे बनाते हैं, आप सेम वैसा ही आटा गूंद लें, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा टाइट।
Friends आटा हमारा गुन चुका है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। फ्रेंड्स आटा मेरा तैयार है, पिट्ठी मेरी तैयार है, तो हम लोग इसके परांठे तैयार करते हैं। गैस मैंने जला ली है। अब हम आटे की एक छोटी सी पेड़ी लेंगे, ऐसे सॉफ्ट कर लेंगे, इस पर सूखा आटा लगाएंगे और इसको बेल लेंगे। अब इसमें से ऐसे एक गोल बोल के जैसे बनाएंगे और इसके बीच में रख के इसको ऐसे बंद कर देंगे। इस पर वापस सूखा आटा लगाएंगे और इसको बेल लेंगे। Friends बथुआ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए हम लोगों को sardiyo में ज़रूर खाना चाहिए और इसके परांठे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम इसको ऐसे उठा के और तवे पर छोड़ देंगे। अब ये एक साइड से सिक जाएगा, तब मैं इसको दूसरी साइड से पलट दूंगी। ये एक साइड से सिक चुका है, मैंने इसे पलट लिया है। मैं डाल रही हूँ इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। थोड़ा सा मैं दूसरी साइड भी डाल रही हूँ, जिससे पराठा एकदम crispy बनेगा। मैं ऐसे सारे पराठे तैयार कर लेती हूँ। अब हम लोग इसका रायता तैयार करते हैं। गैस मैंने बंद कर दी है। फ्रेंड मुझे एक कटोरी दही बनानी है, इसलिए मैंने एक कटोरी दही ली है। आप देख सकते हैं ये दही ऐसे फटी फटी होती है, तो हम लोग इसको अच्छी तरह पहले मिक्स करेंगे। हम इस दही को प्लेन कर लेंगे। आप चाहे तो इसको छलनी में भी छान सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे कर लूँगी तो भी ये प्लेन हो जाएगी। ये देखिए आप, ये दही एकदम प्लेन हो गई है। अब ये जो मैंने बथुआ लिया था, मैं ये थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल दूँगी और इसको चम्मच से मिला दूँगी। ये इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाता है। ये मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एकदम बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ी सी लाल मिर्च, बहुत थोड़ी सी काली मिर्च। अब हम लगाएंगे इसमें तड़का। ये मैंने कलछी ले ली है, मैं गैस जला रही हूँ। Friends वैसे तो ये तड़का लोहे की कलछी में बनता है, लेकिन मेरे पास लोहे की कलछी नहीं है, तो इसलिए मैं स्टील की में बना रही हूँ। वैसे ये मेनली लोहे की कलछी में ही बनता है। मैं इसमें डाल रही हूँ बहुत बहुत थोड़ा, आधा चम्मच से भी कम रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसको देसी घी में भी छोंक सकते हैं। घी गर्म हो गया है, मैं इसमें डाल रही हूँ ज़ीरा और थोड़ा सा हींग। ज़ीरा ब्राउन होते ही मैं इसमें छोंक लगा दूँगी। Friends छोंक मेरा हो चुका है। ज़ीरा में काला नहीं करना है, तो हल्का सा ब्राउन ही रखना है। अब हम इसको गरम को ही इस कटोरी में ऐसे करके और इसको ढक देंगे, जिससे इसकी जितनी भी भाप होगी वो अंदर ही रहेगी।
इस तड़के से रायते में जो टेस्ट आता है ना, वो बहुत ही टेस्टी होता है। अब हमारा रायता भी तैयार है, परांठे भी तैयार हैं। ये मैंने सर्व कर लिया है, रायता मेरा तैयार है। आप चाहें तो इसमें बथुआ और मिला सकते हैं। ये मेरी चटनी, ये बटर और ये मेरे परांठे, एकदम फूले फूले परांठे। आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा है। तो आप एक बार इस तरह बथुए का रायता और बथुए के पराठे घर में बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपके कैसे बने। और फ्रेंड्स, यदि आप मेरी वीडियो पसंद करते हैं तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और आप मेरे चैनल पर यदि न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.